नमस्ते दोस्तों दोस्तों आप अगर जाडों के बारे में सही जानकारी चाहते हैं कि जाडों के प्रियोग से कैसे आप लच्मी माता को प्रसंद करते हैं तो आप सही जगह पर आएं तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि जाडों के रख रखाओ से आप कैसे लच्मी नराज होकर चली जाएंगी सदेव के लिए और अगर आप मातालच्मी को सदेव खुस रखना चाहते हैं तो आप को मातालच्मी की किरपा पाने के लिए कुछ उपाय करने चाहिए आज मैं उन्हीं उपाय को आपको बताने वाली हो पर वीडियो को सुरू करने से पहले एक छ सुबा जल्दी उटकर अपने पूरे घर में जाड़ो लगानी है अपने घर को साफ और स्वच करना है ऐसे करने से मातालच्मी प्रसंद होती है और आप पर उनकी खुर्पा बनती है जो महिला सुबा को देर से उठती है और विसूर देव के निकल जाने के बाद घर में ज मात लाज हो जाती है उनके घर में धरित्ता का वास होने रखता है तो आपको लचमी जी को खुश करने के लिए जल्दी सुबा उठकर अपने घर में जाड़ो लगानी चाहिए साफ सफाई करनी चाहिए दूसरा कारण है घर से लचमी मा की नराज होकर जाने का हुआ है बर आपको बर्तनों को धोने के बाद उन्हें सदे उल्टा करके रखना चाहिए ऐसा करने से हमारे दो फायदे होंगे एक तो हमारी माता लचमी नराज नहीं होंगी और दूसरा है हमारी बर्तनों का पानी जल्दी जड़ जाएका और जिससे हमारी बर्तन जल्दी सूख तीसरा सबसे बड़ा कारण है माता लचमी के नराज होकर जाने का हुआ है घर के लोगों का वासना की सोच रखना दोस्तो जिस घर के लोग वासना में पूर डूप से डूबे रहते हैं उस घर से भी लचमीमा नराज होकर हो जाती हैं और उन्हें सदा दरिद रहने का स्राप भी देती हैं तो दोस्तो आपको किसी भी प्रकार की वासना के वस में नहीं रहना है चौथा कारण है घर के सदस्यों के जूते चपलों का यहां वहां उल्टे पड़े रहना चपलों और जूतों का उल्टा पड़ा रहना भी घर में धन की कमी का कारण बनता है तो दोस्तो आपको घर में चपल जूतों को कभी भी उल्टा नहीं रखने देना है आपको अपने ज़ाडु को घर में लगाने के बाद कच्रे को सही इस्थान पर फेकना है जहाडु को किसी ऐसे स्थान पर लखना है जहाँ पर घर में आते जाते विक्देगी नजर ज़ाडु पर ना पड़े तो दोस्तों यह उपाय करने से आपकी मातलचमी आपसे जरूर प्रिशन होंग ओर चहां पर जगडे होते हैं, वहां पर मातल अच्मी कभी भी वास नहीं करती है, तो आपको कभी भी दो ज़ाड़ों को एक साथ एक स्थान पर नहीं रखना है। तो आप किसी पुराने कपड़े से कच्रे को एकत कर सकती हैं और इसे इखटा कर लें और सुबह होने पर इसे सही स्थान पर फेक दे तो दोस्तों ये थे ये थे कुछ उपाय जिने करने से आपकी मातलचमी आपसे सीखरी प्रसंड होंगी और आपका घर धन धान से भर जाए तो दोस्तों ऐसे ही अच्छी वीडियो पाने के लिए मेरे चानल को अभी सब्सक्राइब करें जैमाता दी